प्यार्य बच्चोन नमस्कार कैसे हैं आप सभी एक बर बता दिजे कि आवाज की quality और वीडियो की quality सब चीज ठीक है और आप सब कैसे हैं बिलकुल स्वस्थ मस्थ कैसे हैं तो फटा फटते सभी बच्चे एक बर वीडियो को share कर देजे क्योंकि आज का class आप सभी के लिए ब अलग वीडियो में हम लाए हैं ताकि आपको 100% समझ में आए अगर आप यह कर लेते हैं टॉपिक जिसका नाम क्या है डी बरोगली का तरंग देर्थ का ब्यांजक यह टॉपिक पांच नंबर का पूछा जाता है जो आपके फाइनल बोड परिक्षा के लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है चाहे आप बाबू बिहार बोड से हैं यूपी बोड से हैं एमपी बोड से जहरखंड बोड से यह आपकी एकजाम में आता ही है तो यह पढ़ना आप सभी के लिए बहुत ज्यादा महत्पून है तो कितने सारे बच्चे हैं जो रेडी हैं आज की क्लास के लिए एक डीब रोगली तरंग क्या है और डीब रोगली तरंग का प्यार बच्चों वेंजक हम लोग कैसे प्राप्त करेंगे ठीक है तो कितने सारे बच्चे हैं रेडी फटा फट से रेडी है तो प्यार बच्चों आपको याद रखना है कि अगर आप रेडी हैं तो स 913574-2024 ठीक है आप इसमें मैसेज करके फटाफोट से वट्सप ग्रूप में भी आप जुआइन हो सकते हैं और प्यारबचों जुआइन करना जरूरी है क्योंकि आपके पास अब टाइम भी कम है और फटाफोट आपको कलास भी करना है और हम लोगा सिलेबस भी बहुत जल् दिया जाएगा तो अगर आप लेना चाहते हैं तो इस नंबर पर संपर करके आप ले सकते तो कितने सारे पच्चे हैं जो डियर करने के लिए डिंड होता है इनका सिध्धान्त क्या है क्या जो रेडि हैं चले यहां पर सबसे पहला जो टॉपिक है आपको किलियर कर लेना है कि डी ब्रोगली तरंग क्या कहता है तो सबसे पहले को कहानी सुने एक डी ब्रोगली तरंग क्या कहता है तो 1924 में याद रखना है कि 1924 में एक बिग्यानिक थे हना कौन सा बिग्यानिक तो फ्रांसिसी बि रूप में कारे करता है ठीक है यानि डीब रोगली तरंग देरत के अनुसार डीब रोगली ने क्या कहा जो परकास होता है कड के रूप में और तरंग के रूप में प्यार बच्छो कारे करता है यानि जो परकास होगा कड भी होगा और तरंग भी परकृति होगी उसकी यानि परकास होता है उसकी कण परकृती भी होती है और तरंग परकृती भी होती है यह क्या कहते है तो प्यार बच्चो यहाँ पर याद खना है कि डीब रोगली के सिधान के अनुसार कहा जाता है कुछ परिस्तितियों में क्या होता है जो परकास होता है कण के रूप में कारे करता है ठीक है तो यहां पर आपको इतना clear कर ले प्रस्तेतियों में जो परकास होता है कि कुछ परस्तितियों में जो होता है पेर बच्छों आपको यादखना है कि यह कण की तरह कारे करता है और कुछ प्रस्तितियों में क्या करेगा प्यारबच्चों यह तरंग के रूप में कारे करेगा ठीक है इसलिए इसको क्या बोला जाता है प्रकास की द्वेत्व परकृति भी कहा जाता है दोरी परकृति भी कहा जाता है ठीक है तो को क्या नाम दिया गया प्रकास की द्वेत परकृति बेस को कहा जाता है अब यहां भी दिखेंगा कि कि द्रब्य तरंग की परिकल्पना किस ने किया था तो आपको ध्यान में रखना है कि द्रब्य तरंग की परिकल्पना डीब रोगली साहब ने किया था ठीक है तो कब किया था 1924 में कहां के थे वो फ्रांसिसी थे तो इतना आपको किलियर हो गया कि नहीं कि अगर आप से पू करता है लेकिन अगर आपसे बोला जाए कि परकास के याद रखिएगा कि डीब रोगली तरंग के अनुसार क्या होता है जो गति सीलकण होते हैं है ना गति सीलकण है या इन्हें हम लोग क्या बोलते हैं द्रब्य तरंग बोलते हैं ठीक है तो यह आपको याद रखना है और आपको यह भी याद रखना है कि पूछ देगा कि द्रब्य तरंग की परिकल्पना किस ने किया तो आपको याद रखना है कि द्रब्य तरंग की परिकल्पना प्या करेंगे तो सबसे पहले और बच्छो एक बात और बताना चाहें उसमें एक बार याद रखियेगा यहाँ परकास की तरंग सिधानत के अनुसार आपको एक और बात याद रखना है कि प्लांक के quantum सिधान्त में हमने क्या पढ़ा था प्लांक के quantum सिधान्त में हमने ये पढ़ा था कि जो परकास उर्जा होती है बंडलो के रूप में चलती है जो परकास की उर्जा होती है छोटे छोटे बंडलो के रूप में चलती है तो उसका सुत्र क्या हो जाता है Ais-Kelly 2 क्या होता है हमने होता है ठीक है तो हमको क्या करना है परकास का यहाँ पर यादखेगा डीप रोगली तरंगदेत का सिध्धान्त यानि तो सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा पलांक के quantum क्वांटम सिध्धान्त के अनुसार परकास की उर्जा लिखने पड़ेगी तो क्वांटम यहां पर यहां दखेगा कि प्लांक के क्वांटम सिध्धान्त के अनुसार परकास की जो उर्जा होती है क्या होती है प्यारा बच्चो एसकल्टू एच नहीं होती है तो सबसे पहले हम लिख देंगे यहां पर याद रखेगा कि सबसे पहले लिखेंगे हम लोग Planck के Quantum सिध्धान्त के अनुसार क्या बबू, Planck के quantum सिध्धान्त के अनुसार ऐसे लिखेगा जैसे हम लिख रहे हैं ठीक है, अनुसार परकास की उर्जा क्या लिखेगा बाबू परकास की उर्जा या दरखेगा ऐसे लिखेगा कि प्लांक के कॉंटम सिधान्त के नुशार परकास की उर्जा क्या होती है E school to kya होता है ह होता है इसको अम्माल लेते हैं समी करणवन ठीक है सब्सक्राइब मतलब च treadmill हो जाएयगा प्रयारा बच्चोओ अगर यहांपे लिखिएगा कि अगर यहां पे अगर हम प्रकास को आवेसित कण मानें क्या मायनें बाबु ऑवेशित कन याद रिखेगा कि अगर हम प्रकास को आवेशित कण मानें तो सापेक्स सिधात की अनुसार, ऐसे जाज़िए वधु कन लिख रहे हैं वैसे वैसे आइस्टीन के सापिक सिधान्त के अनुसार लिखिएगा प्रकास की उर्जा क्या होगी इनकी किसकी प्रकास की उर्जा क्या होगी ऐसे लिखेगा प्रकास की उर्जा क्या होगी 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 हम क्या कर रहे हैं प्यारबचो डीब रोगली तरंगदेत का भ्यांजक प्राप्त कर रहे हैं तो जैसे आपको पता है कि हमने प्लांक के क्वंटम सिध्धान्थ में क्या पढ़ता कि जो परकास की उर्जा होती है परकास के बंडलों के रूप में चलती है याद रखना है कि प्यारबचो सापेक्ष यहाँ पे सिध्धान्त की अनुसार क्या हो जाएगा इस कल्डू क्या होता है MCA स्क्वाइर होता है इसको समीकरण हम दो मान लेते हैं ठीक है क्लियर हो गया अब दिखिए कि यहाँ पे आप लोग ध्यान में रखिएगा तो आपको याद रखना है कि समीकरण 1 तथा 2 को मिलाएंगे क्या करेंगे समीकरण याद रखिएगा कि 1 तथा याद रखिएगा 2 को याद रखिएगा 2 को ऐसे डायरेक्ट ऐसे लिख देते हैं समीकरण 1 तथा याद रखिएगा कि समीकरण 1 तथा 2 से हम लोग क्या करेंगे मिलाएंगे तो प्यार बच्व जब मिलाएंगे तो mc sq2 क्या हो जाएगा h niv हो जाएगा यहाँ पर याद रखेगा कि mc sq2 क्या हो जाएगा h niv हो जाएगा ठीक है इतना आपको clear हो गया अब प्यारबच्व चुकी लिखिएगा ऐसे यहाँ पर आप सभी स्टूडेंट से निवेदा ने कि जैसे जैसे लिखे रहे हैं वैसे वैसे लिखिएगा चुकी लिखिएगा कि निव स्कल्टू क्या होता है निव स्कल्टू क्या होता है चुकी आपक है यहां पे इतना लिखने से हमको क्या होगा यहां पे ध्यान रखने वाली बात है यहां पर बचेगा वो ध्यान रखने वाली बात है यहां पर आप देखिएगा, यहां से कट गया, तो M is equal to क्या बचा, M is equal to क्या बचा प्यारा बच्चो, M is equal to बचा क्या, यहां पर H, C, यहां पर 2 को C है, तो H, C लेमडा बचा, तो यहां पर क्या बचा, हमारा H और C, और यहां पर क्या बचा, हमारा लेमडा बचा, सॉरी, यहां पर हम लोग तो फोटोन को हम लोग क्या मानेंगे आवेस्त इसको मानेंगे फोटोन को आवेस्त अगर हम यहां पर मान लेते हैं खांड हुघ काम कित्phone को अगर हम क्या करते हैं प्यारा बच्चो एक हो सब्सक्राइब ने सब्सक्राइब और यह लिखे गा कि अगर है Nana अगर विख है है कि आगर को और अब मoju कर आधाये कर है जो फोटोन अगर आवेसित कड़ है तो उसका समवेग क्या होगा फोटोन अगर आवेसित कड़ है तो समवेग क्या होगा तो समवेग क्या होगा तो याद रखेगा कि अगर फोटोन इको आवेसित कड़े तो इसका समवेग क्या होजगा पीजकल टू क्या होगा अगर हम फोटोन को परकास की चाल मान लेते हैं चलिए यहाँ पर क्या मानेंगे आवेसित कर नहीं मानेंगे अब यहाँ पर हम क्या मानेंगे एक मिनिट और असान बना देते हैं आपको यहाँ पर अगर हम फोटोन को परकास की चाल मानें यहाँ पर चाल माने याद रखेगा परकास की चाल माने तो क्या होगा पी स्कल्टू क्या हो जाएगा प्यारा बच्छों याद रखना है कि M और इंटू क्या हो जाएगा C, क्योंकि हमने क्या मना है, फोटोन को परकास की चाल मना है, तो P स्कल्टू क्या हो जागा, M into C हो जाएगा, अब क्या करेंगे, यहाँ पे आप लोग ध्यान रखेंगे, अभी सभी बच्चे यहाँ पे ध्यान रखेंगे, P है तो P, अब यहाँ पे इसकल्टू, M की जगाओ पर हम क्या रखेंगे, तो M का मान हमारा कितना निकला, M का मान निकला, H बटा, on CF, यहाँ पर क्या लखेंगे, P है तो P, M की जगाओ पर लिखेंगे, H बटा C यहाँ पर क्या हो जएगा? Lambda, into क्या हो जएगा? C हो जएगा? जब यहाँ पर आपको इतना पता लग गया, तो आप क्या किजेगा? कि यहाँ से 1 उसी इसको, और यहाँ पर 1 उसी इसको, हम क्या करेंगे? कटा देंगे. यानि, अगर आप से बोले, तो यहाँ पर हमारा क्या बनेगा? यहाँ पर याद रखेगा. P है, तो P बजएगा, और यहाँ पर क्या बचेगा? H यहाँ पर Lambda बचेगा. तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं? हम इसको एक परकार से और लिख सकते हैं, अगर Lambda का मान निकाले, इस Lambda का मान निकाले, यहाँ पर याद रखेगा, कि अगर हम इस Lambda का मान निकालते हैं, अगर हम इस Lambda का मान निकालते हैं, तो Lambda सकल 2 क्या हो जाएगा? प्यार बचो यह Lambda इधर जाएगा, तो P नीचे आजाएगा, तो H बच्चों में क्या बचेगा P बचेगा ठीक है लेमडा का मान निकलेंगे तो H बच्चों में P बचेगा तो यहाँ पे सभी बच्चे को ध्यान रखना है कि यह जो है हमारा प्यार बच्चों यह जो है यह आंसर नहीं है यहाँ पे आंसर क्या हो जागा लेमडा है तो ल कुल हो interpretation कि आपको ध्यान में रखना नहीं है हमारा बिप रोगली तुरणी나ट का भीन झांगें ⁦ ीट शल्हें हो कि आपको पूरा का पूरा समझ में आगे їх होगा फिर से एक बार पेजी से समझा दें दीब रोगली तुरंगा यह कि Wisconsin सिद्धान्त के ज़िए कंञब रंक हो जाएगा और निव क्या होगा हमारा आवरिती हो जाएगा फिर क्या करेंगे कि जब हम परकास को आवेसित मानेंगे क्या करेंगे प्यारा बच्चों जब हम फोटोन को आवेसित कड़ मानते हैं यहां पर दखना है अगर हम यहां पर दिखेंगे परकास को नहीं फोट सितकर माने तो आइंस्टीन के सापक सिधान्त के नुसार क्या होगा A S Sq2 M C Sq2 हो जाएगा तो प्यारबचो आपको यहाँ तक दिख रहा होगा कि यहाँ पे भी हम उर्जा ही निकाले हैं किसका प्लांक के क्वांटम सिधान्त के नुसार हमने उर्जा ही निकाला और यहाँ पे भी फोटोन का प्यारबचो क्या निकाला आइंस्टीन के सापक सिधान्त का उर्जा निकाला तो दोनों परस्तितियों में हमने उर्जा ही निकाला है लिख दीजेगा क्योंकि जगा कम था अगर यहां पर कास फोटोन को हम परकास का चाल मने तो उसका समवेग क्या होगा पी स्कल्टू क्या हो एम इन्टू सी लिखिया या एम सी लिख दीजे ठीक है तो अगर मानेंगे तो क्या होगा तो पी स्कल्टू क्या होता है mc mc कमान आपका निकला हुआ है रख दीजिए cc कट जायेगा और यहां पर लेम्टा कमान निका लेज़े और P के जुगाँ पर लिख सकते हैं mc लिख सकते हैं तो यहीं हमारा क्या हो जगा डीब भरोगली तरंगदिर्ट हो जाएगा ठीक है झाल झाल